हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Saraswati English classes में। मैं Sameer Singh एक बार फिर से ले आया हूं आपके लिए क्लास टेंथ का फुटप्रिंट्स विदाउट फिट का ये चैप्टर नंबर टेन यानी लास्ट लेसन है, जिसका नाम है the book that saved the earth. ये ऐसी किताब है जिसने पृथ्वी को बचाई। किससे बचाई, पृथ्वी को क्या होने वाला था ऐसा, वो आपको इस स्टोरी में कंफर्मेशन होगी। ब-, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे, अ, कहना चाहूँगा कि आपको इस वीडियो में क्या-क्या मिलने वाला, पहले मैं आपको इन्फॉर्म कर दूँ ताकि आप तसल्ली से आराम से वीडियो को बिना स्किप किए आराम से पूरा देखिए। यहाँ आपको बता दूं मैं कि कोई भी ऐसी चीज़ आपको इस वीडियो में ऐसी नहीं होगी जो आपको नहीं मिलेगी, यानी कि नॉर्मली आपको कहीं किसी हेल्प बुक, किसी और यूट्यूब चैनल, किसी टीचर से कुछ भी एक्स्ट्रा आपको जानने पूछने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ने वाली है। ये लिख करके ले लीजिए, दे दूंगा आपको कभी लिख करके। तो यहाँ पर आपको मैं बता दूँ कि आपको इस वीडियो में क्या-क्या मिलने वाला है। सबसे पहले आपको बताऊँ मैं कि वीडियो में हम अबाउट द राइटर, जो ये क्लेयर बॉय के महोदया हैं, जो लेखिका हैं इस लेसन की, उनके बारे में हम शॉर्ट में उनके बारे में देखेंगे ताकि उनके बारे में भी आपको थोड़ी सी जानकारी हो, क्योंकि एक्स्ट्रा नॉलेज जो होता है ना वो ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि हर कोई स्टोरी को पढ़ जरूर लेता है बट उसके बारे में बहुत सारी चीज़ें छूट जाती हैं, क्योंकि हम सिर्फ एग्ज़ाम पास करने के लिए पढ़ते हैं, हम एक्स्ट्रा नॉलेज के पीछे भागते ही नहीं हैं। अगर हम नॉलेज के पीछे भागें तो शायद एग्ज़ाम नॉर्मली पास हो जाए हम। जो भी हो, आपको जैसा भी लगता हो, बट ये है कि हम आपको यहाँ पे थोड़ा सा इसके बारे में जानकारी देंगे और ये जानकारी आपको बाकी बच्चों से एक्स्ट्रा नॉलेज दिलाएगी। इसके अलावा हम, अ, चलेंगे कैरेक्टर्स में, यानी कि जो जो कैरेक्टर्स हैं, मेनली जो जो कैरेक्टर्स हैं उन सब के बारे में हम बात करेंगे। उसके बाद हम कैरेक्टर के बाद जाएंगे स्टोरी में। स्टोरी हम आपको इमेज के माध्यम से दिखाएंगे, यानी कि एक्सप्लेनेशन जो है हमारा अकॉर्डिंग टू मी ये बेस्ट एक्सप्लेनेशन होगा जो इमेज के माध्यम से आपको दिखाने की कोशिश करूंगा ताकि आपको ये वीडियो आसानी से समझ में आए। अलावा इसके, अ, आपके जो बुक में क्वेश्चंस हैं, रीड एंड फाइंड आउट करके, थिंक अबाउट इट करके, लैंग्वेज टाइप के जो भी आपके बुक में क्वेश्चंस, उसका सोल्यूशन आपको यहाँ एक एक करके मिलेगा। इसके अलावा भी आपको कुछ ऐसा एक्स्ट्रा क्वेश्चंस और आंसर्स, लॉन्ग क्वेश्चन आंसर दूंगा जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। अलावा भी उसके मैं आपको स्टोरी की थीम, जो कैरेक्टर्स हैं मेन मेन, उसके कैरेक्टराइजेशंस भी आपको इस स्टोरी में देने वाला हूँ मैं। तो यानी कि आपको पूरी पूरी पैकेज मिलने वाली इस स्टोरी में। तो बस थोड़ा टाइम जरूर लगेगा, बट चीज़ें अच्छी मिलती हैं। टाइम की बाउंडेशन हम नहीं बात करते उसके बारे में, तो टाइम थोड़ा लगता भी है तो आप उसके बारे में ज़्यादा सोचिएगा नहीं। हम चलते हैं स्टोरी को शुरू करते हैं राइटर महोदया के बारे में। ये है राइटर महोदया। ये सुडोकू बहुत खेला करती थी, पजल गेम बहुत खेला करती थी, जैसा कि आप देख सकते हो ये अभी भी भर रही हैं पेपर में वो पजल, वो सुडोकू टाइप की चीज़ें। ये पैदा हुई थी सत्रह मई उन्नीस सौ पच्चीस में मैसाचुसेट्स, और इनका डेथ जो था वो हुआ था तिरानवे वर्ष की उम्र में बारह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस में, यानी कि अभी रिसेंट में साल भर पहले या चौदह पंद्रह महीने पहले इनकी मृत्यु हुई। बाकी चीज़ आप इसमें देख लीजिएगा। एक चीज़ बता दूं मैं जो इंपॉर्टेंट है, जिसके लिए मैं यहाँ पर आपको लेकर आया हूँ स्पेस के पीछे, वो ये कि जो आपकी ये बुक है ना, वो children's plays for creative actors नामक बुक से लिया गया है। जो स्टोरी आपकी है वो यहाँ से ली गई है। मैंने बहुत सर्च आउट किया, मुझे ये नहीं मिला कि किस सन में लिखी गई थी, बट मुझे बहुत सर्च करने के बाद ये जरूर मिल गया। तो कम से कम कुछ एक्स्ट्रा आपको चीज़ें चाहिए जो आपको जाननी हो। चलते हैं, पहले कैरेक्टर्स को कंफर्म कर लेते हैं, कौन-कौन से कैरेक्टर्स इस लेसन में हैं आपके। तो सबसे पहले आपको बताऊं, ये हिस्टोरियन है, ये महोदय इतिहासकार हैं और ये आपको बताएंगे इस स्टोरी के बारे में। ये ही है जो स्टोरी को बताने वाली है। ये इंट्रोडक्शन देती हैं स्टोरी की कि कैसे स्टोरी होती है, और इसके बाद ये कंक्लूजन भी करती हैं इस स्टोरी का, यानी कि जो ये कहानी आप पढ़ने जा रहे हो उसका इंट्रोड्यूस ये करेंगी और उसका ये कंक्लूजन भी करेंगी। ये है पहला कैरेक्टर इस स्टोरी का, जिसका नाम है थिंक टैंक। नाम से ही आपको पता होगा, थिंक टैंक, ऐसा टैंक जो बंदा सोचने पर ही भरा हुआ है, यानी कि सोचने का एक संग्रहालय है ये खुद का खुद। ये मार्स ग्रह का, यानी कि जो आपका मंगल ग्रह है, उसका रूलर है। ऐसा माना जाता है कि ये सबसे शक्तिशाली, सबसे बुद्धिमान प्राणी है इस नाटक का और यूनिवर्स का भी, ब्रह्मांड का भी। और ये कमांडर इन चीफ है मार्स स्पेस कंट्रोल का, जो एक स्पेस शिप होती है, एक जहाज होती है जो स्पेस की होती है, उसका ये कंट्रोलर है। इसका जो पदवी है वो है कमांडर इन चीफ का। ये मेन मुख्य रूलर, अगुआ सब कुछ है।
ये सेकंड कैरेक्टर है इस स्टोरी का, जिसका नाम है नूडल। ये थिंक टैंक का बहुत ही वफादार सर्वेंट है और बहुत ही बुद्धिमान नौकर है। ये ये बुद्धिमानी के लिए विख्यात है। हालांकि ये अप्रेंटिस है। अप्रेंटिस का मतलब ये होता है कि वो अभी भी काम सीख रहा है, वो थिंक टैंक का कुछ काम करना सीख रहा है। वो कैसे एक स्पेस शिप स्पेस से कैसे दूसरे स्पेस शिप से कांटेक्ट की जाती है, कैसे एक जगह रह करके दूसरी जगह से कैसे बातचीत की जाती है, वो काम ये कर रहा है। और भी कुछ चीज़ें ये करता है। ये थिंक टैंक को मैनेज करता है। थिंक टैंक को क्या चाहिए, किस समय वो क्या कह रहा है, ये सारे की सारी चीज़ें थिंक टैंक के बारे में जानता है। तो ये बहुत ही वफादार, बहुत ही जानकार और थिंक टैंक का बहुत ही करीबी नौकर है। अगर हम थर्ड बात करें, अगर हम यहाँ देखें थर्ड के बारे में, जो ये थर्ड कैरेक्टर्स हैं, हालांकि इसमें तीन कैरेक्टर्स और हैं, तो टोटल पांच कैरेक्टर हैं आपके इस स्टोरी में, हिस्टोरियन को छोड़ करके। ये है कैप्टन ओमेगा। कैप्टन ओमेगा जिनका ओहदा, जिनका पद सबसे बड़ा है, इन तीनों में सबसे बड़ा है। इसके बाद लेफ्टिनेंट ओएटा, ये जो है महोदय हैं, ये फीमेल हैं और ये हैं सर्वेंट ऊप। सर्वेंट ऊप महोदय जो हैं ये सबसे छोटे ओहदे पर हैं। ये तीनों लोगों को थिंक टैंक ने भेजा है पृथ्वी पर। पृथ्वी पर जाओ, कुछ राज वहां का लो। राज कैसा कि पृथ्वी के लोग जब आक्रमण होता है उनके ऊपर, कोई और प्लेनेट का व्यक्ति जब आक्रमण करता है तो वो अपना बचाव कैसे करते हैं, ताकि जब तुम्हें पता चल जाएगा कि बचाव कैसे करते हैं वो आक्रमणों से, तो तुम मुझे वो जानकारी देना।
थिंक टैंक कहता है ये, तुम मुझे जानकारी देना और मैं जानकारी आ, अपने जेट विमान को दूंगा जो पृथ्वी पर आक्रमण कर देगा, क्योंकि मुझे पता चल जाएगा जब कैसे बचाव करते हैं वो लोग, तो मैं बता दूंगा उन लोगों को कि ये ये ऐसे ऐसे करते हैं, तो वो लोग आक्रमण कर देंगे और पृथ्वी हमारी हो जाएगी। तो इस तरीके से ये लोग जो है वो इस समय ऐसे जगह पर पहुंचे हैं जिसके बारे में इनको बिल्कुल अंदाज़ा नहीं है। हमें पता है वो लाइब्रेरी है, हमें पता है लाइब्रेरी में बुक्स होते हैं, बट इन्हें बिल्कुल नहीं पता, इन्हें जानकारी नहीं है कि वो हैं कहाँ। तो इसलिए ये लोग जो हैं अभी गुमराह हैं उस जगह पर और ये बातें आपस में कर रहे हैं, वहाँ की चीज़ों को टटोल रहे हैं, बट इन्हें अंदाज़ा नहीं है कि वो चीज़ें हैं क्या। और इस तरीके से हम आगे बढ़ते हैं और ये है आपका सीन फर्स्ट। सीन फर्स्ट का जो टाइम है वो है ट्वेंटी फिफ्थ सेंचुरी, यानी कि आपको बता दूं मैं ये पच्चीसवीं शताब्दी की कहानी है। और जो इतिहासकार महोदया हैं वो म्यूजियम ऑफ एंशिएंट हिस्ट्री में खड़ी हैं। जब जो भी आपको इतिहासकार के बारे में बताया मैंने, वो एंशिएंट हिस्ट्री यानी कि प्राचीन इतिहास के संग्रहालय में खड़ी है और वहीं स्पीच देंगी। स्पीच जब देंगी तो पच्चीसवीं शताब्दी है वो समय, लेकिन स्पीच पास्ट का देंगी, इतिहासकार है इतिहास के बारे में देंगी। और वो कब का देंगी और किस जगह का देंगी, वो देंगी प्लैनेट अर्थ यानी कि पृथ्वी के बारे में, और वो भी बीसवीं शताब्दी के डिपार्टमेंट के बारे में, यानी कि बीसवीं शताब्दी में क्या हुआ था प्लैनेट पर, अर्थ पर, उसके बारे में ये जानकारी देंगी।
आपको बता दूं ये एक साइंटिफिक स्टोरी है, ये काल्पनिक कहानी है। तो ये आपके पास सीन फर्स्ट आपको दिखा रहा हूं मैं। ये है महोदया, एक मेज पर एक इतिहासकार बैठी हैं, मेज पर एक मूवी प्रोजेक्टर लगा हुआ है जो प्रोजेक्ट करेगा, यहाँ दिखाएगा, और सामने इनके ऑडियंस यानी श्रोतागण यानी श्रोता जो हैं वो बैठे हुए हैं। ये महोदया श्रोताओं को बीसवीं शताब्दी के बारे में एक भाषण देने जा रही हैं। स्पॉटलाइट जो है वो इनके ऊपर आकर गिरती है और ये शुरू करने वाली हैं अपने स्पीच को। ये श्रोताओं को यानी ऑडियंस को बताती हैं कि कैसे बीसवीं शताब्दी को एरा ऑफ बुक्स कहा जाता है। उन दिनों में हर चीज़ के बारे में ये बताती हैं कि उन दिनों में यानी बीसवीं शताब्दी में, ये बता रहे हैं तो पच्चीसवीं शताब्दी में ये, लेकिन बता रही है बीसवीं शताब्दी की, इक्कीसवीं शताब्दी की। बताती है कि उन दिनों में हर चीज़ के बारे में किताबों में ज्ञान हुआ करती थी। जो चीज़ आप जानना चाहते हो किताबों में आप जान सकते हो। ये किताबें लोगों को हर बात सिखाती थी, मगर सबसे अजीब बात ये थी कि एक किताब ने, एक बुक ने धरती को बचाया। वह 21वीं शताब्दी की एक कहानी बताती हैं। ये बता रही है इक्कीसवीं शताब्दी की एक कहानी। ये बताती है कि किस प्रकार मंगल ग्रह के लोगों ने पृथ्वी पर आक्रमण किया और एक नर्सरी की कविता की बुक ने उस आक्रमण से पृथ्वी को बचा लिया। ये घटना है 2040 की, यानी कि 21वीं शताब्दी की बात कर रही हैं। 21वीं शताब्दी में आपको पता होगा ये 2040 भी आता है, 2099 तक 21वीं शताब्दी में आएगा। तो 2040 की घटना बताती हैं, हैं तो 25वीं शताब्दी में ये, लेकिन घटना बताती हैं पास्ट की, इतिहासकार है ना, इतिहास के बारे में बताती है। तो 2040 में क्या होता है ये बता रही है। कहते हैं कि ये घटना जो है ये 2040 की है।
इसमें मंगल ग्रह द्वारा आक्रमण के बारे में बताया जाता है। वास्तव में वो आक्रमण कभी हुआ ही नहीं, मतलब ये कि उस किताब ने उस आक्रमण को रोक दिया। ये कोई बुक जो थी वो कोई विश्वकोश नहीं था, कोई विकीपीडिया नहीं था, इंसाइक्लोपीडिया नहीं था, ये कोई रॉकेट से रिलेटेड, कोई सैटेलाइट से रिलेटेड कोई बुक नहीं थी। ये तो एक बच्चे की पोएम की बुक थी, नर्सरी की पोएम की बुक थी। तब हिस्टोरियन महोदय ने, इतिहासकार महोदय ने श्रोताओं को वे घटनाएँ दिखाती हैं जो वास्तव में हुई। तो ये जो घटनाएँ हुई थी वो दिखाती हैं, चूँकि इनके पास एक आ, फिल्म है जिसको रिकॉर्ड करके रखी हुई है, ये ये प्रोजेक्टर में लगाती हैं और प्रोजेक्टर को शुरू करती हैं और ये लोगों को दिखाती हैं जो ऑडियंस बैठे हुए थे। यह मंगल ग्रह की अंतरिक्ष नियंत्रण कक्ष को दिखाती है। तो ये है मार्स स्पेस कंट्रोल। यहाँ पर है great and mighty think tank. Think tank को कहा जाता है ग्रेट एंड माइटी, बहुत ही महान, बहुत ही माइटी, शक्तिमान बंदा है ये थिंक टैंक, जो कि कमांडर इन चीफ है। और नूडल जो इसका अप्रेंटिस है वो वहाँ खड़ा है ऑर्डर लेने के लिए। वो आदेश उसको दिया जाता है कमांडर इन चीफ के द्वारा। क्या आदेश दी जाती है मार्स स्पेस कंट्रोल में, वो आप देखोगे। ये दोनों लोग यहाँ पर हैं। हम देखते हैं कि थिंक टैंक जो है, जो कि कमांडर इन चीफ है, उसका सिर बड़ा है, अंडे के आकार का है, उसने एक लंबा चोगा पहना हुआ है जो सितारों से सुसज्जित है। हालाँकि आपको दिख नहीं रहा होगा सितारा, मुझे दिख रहा है, हो सकता है आपको भी दिख जाए बाद में। उसका अप्रेंटिस नूडल जो है उसके पास एक स्विच बोर्ड के पास खड़ा है। ये जो बंदा है अप्रेंटिस, जो कि आपको बताया मैंने कि ये है नूडल, ये जो है स्विच बोर्ड, आपको पता होगा स्पेस शिप में ऐसे कॉकपिट होती है या सिक्योरिटी का एक डिवीज़न होता है, एक रूम होती है, उसमें जो ये स्विच बोर्ड लगी हुई है वहाँ पर ये खड़ा हुआ है। थिंक टैंक थिंक टैंक ने पहले से ही धरती पर एक मानव नियंत्रित अंतरिक्ष यान भेज दिया है कि कैसे मानव चीज़ें को नियंत्रित करते हैं, तो उससे रिलेटेड एक अंतरिक्ष यान इसने पहले से ही भेज दिया है इस बंदे ने पृथ्वी पर। उसका उद्देश्य है कि धरती की बचाव प्रणाली का अध्ययन करना, कि धरती के लोग बचाव कैसे करते हैं जब उन पर आक्रमण की जाती है किसी और ग्रहों से आए हुए लोगों के द्वारा। और फिर वो जो अध्ययन करेंगे, वो जो मैटर मिलेगा उसे मंगल से आने वाले जो अंतरिक्षयान है उस तक भेजना है, यानी कि उसे मंगल तक भेजना है, मंगल ग्रह तक भेजना है। और जो ग्रह है उस समय दोपहर के भोजन से पहले वो धरती पर आक्रमण करेगी, क्योंकि अभी वो जानने गए हैं वो लोग सुबह सुबह कि कैसे वो लोग बचाव करते हैं। जब उन लोगों को पता चल जाएगा कि धरती के लोग आक्रमण से कैसे बचते हैं, तब वो अपना मैटर जो है डिकोड करके वो भेजेंगे मार्स में जो अंतरिक्ष यान है वहां तक। और फिर जो मंगल में अंतरिक्ष यान है इस समय जो तैयार है वो आक्रमण करेगा दोपहर के पहले, यानी कि भोजन से पहले।
थिंक टैंक जो है वो नूडल से कहता है, नूडल से कहता है कि मुझे मेरा मिरर दो, मुझे मिरर से कुछ पूछना है। नूडल जो है उसे उसका मिरर सौंप देता है। ये मिरर जो है वो जादुई मिरर है, चूँकि वहाँ के लोगों के पास बहुत सारे हाईटेक चीज़ें हैं तो ये मिरर भी उनमें से एक है। थिंक टैंक जो है वो मिरर से पूछता है कि बताओ दुनिया का सबसे बुद्धिमान प्राणी कौन है। ये क्वेश्चन आपको याद दिला रहा होगा, वो स्नो वाइट टाइप की ना, Snow White and Seven Dwarfs में ऐसे पूछा जाता है शायद। तो ये बोलता है सबसे बुद्धिमान प्राणी कौन है। थोड़ी देर के बाद मिरर जवाब देता है, आप हैं आलमाइटी, इस संसार के सबसे बुद्धिमान प्राणी आप हैं। इस पर थिंक टैंक जो है वो झल्ला उठता है, वो कहता है अगली बार से जवाब मुझे तुरंत चाहिए, I I want quick answer, ये इतना लेट क्यों, इसका मतलब तुम्हारे दिल में खोट है, ये ऐसा कुछ कहना चाहता है। तो इस तरीके से वो अपनी बातें ख़त्म करता है और थिंक टैंक जब वो खुश होता है कि हाँ मैं ही बुद्धिमान हूँ, सर्वशक्तिमान हूँ, सर्वश्रेष्ठ हूँ, दुनिया का सबसे सब सबसे दुनिया का इंटेलिजेंट प्राणी हूँ, चाहे वो कोई भी प्लानिट हो, सबका मालिक मैं। तो थिंक टैंक जो है हंसते हुए नूडल से कहता है कि मेरा संपर्क जो है वो धरती पर भेजे गए उस स्पेस प्रॉब से करवाओ। उस स्पेस का नाम था probe, P R O B E, जिसको इसने पृथ्वी पर भेजी है जानकारी इकट्ठा करने के लिए कि वो लोग कैसे आक्रमण से बचते हैं, ताकि ये आक्रमण कर दे पृथ्वी पर जब वो जान जाएंगे सब तब। तो ये प्रॉब से आ, कहता है कि मेरी वहाँ पे कांटेक्ट कराओ। थिंक टैंक कहता है कि शीघ्र ही धरती को हम काबू करने वाले हैं, इसलिए जल्दी से मुझे बात करवाओ उन लोगों से जो लोग पृथ्वी पर गए हैं। नूडल जो है इसका संपर्क करना चाहता है कुछ इस तरीके से, वो अंतरिक्ष नियंत्रण से उसका संपर्क कराता है। अब हम चलते हैं सीन सेकंड में। सीन सेकंड है ये, टाइम है थोड़ी समय के बाद, यानी कि अब वो संपर्क कराएगा, कॉन्टैक्ट कराएगा मार्स ग्रह में जो वो लोग बैठे हुए हैं नूडल और थिंक टैंक से करवाएगा, जो तीन लोग नीचे आए हुए हैं पृथ्वी पर उन लोगों से। समय तो आपको बताया गया कि बस थोड़ी देर के बाद ये होने वाला है सीन फर्स्ट के बाद। और जो प्लेस है वो है मार्स स्पेस कंट्रोल और सेंटर विले पब्लिक लाइब्रेरी। जिस लाइब्रेरी में वो लोग गए हैं ना, वो सेंटर विले पब्लिक लाइब्रेरी है, ये नाम जरूर याद रखिएगा। और कौन कौन है वहाँ पे? ओमेगा, आयोटा, ऊप, ये तीन लोग वहाँ पर हैं। संपर्क जोड़ दिया जाता है, मार्स स्पेस कंट्रोल से संपर्क जोड़ा जाता है और कैंटरविले पब्लिक लाइब्रेरी में जो लोग हैं उनसे संपर्क जुड़ जाती है। कैप्टन ओमेगा से संपर्क जुड़ती है, कैप्टन ओमेगा से संपर्क जोड़ देता है नूडल थिंक टैंक। अब बात करते हैं इन लोगों से। कैप्टन ओमेगा और उसके सहायक जो हैं आउट आयोटा ऊप एक लाइब्रेरी में है। वे धरती पर धरती के बचाव के रहस्य जानने आए हैं। क्योंकि मैंने आपको बताया कि किस प्रकार से धरती अपने आप की बचाव करती है लोगों से, आक्रमणकारियों से। जब ये जान जाएंगे ये लोग तो सूचना देंगे मार्स में और फिर वहाँ से ये लोग भेजेंगे एक विमान जिससे तबाह कर देगा, जो तबाह कर देगा पृथ्वी को। तो इस तरीके से ये लोग लाइब्रेरी में पहुंच गए हैं। उन्होंने लाइब्रेरी और बुक्स को पहली बार देखा है। ये लोग पहली बार देखें, इसलिए बहुत यहाँ वहाँ छाट रहे हैं बुक्स को कि ये है क्या चीज़, ये जानने की कोशिश कर रहे हैं। थिंक टैंक जो है वो कैप्टन ओमेगा से बात करता है। आपको यहाँ बता दूं मैं कि थिंक टैंक अपने स्पेसशिप के सेक्रेट कैमरे से उन्हें देखता है और तीन लोग गले में पड़े माइक्रोफोन से बात करते हैं। इन लोगों के गले में एक माइक्रोफोन है, वैसे जैसे कि आपने बिग बॉस में देखा था, बट बिग बॉस में बड़ा सा था, इसमें बहुत छोटा है। चूंकि हाईटेक है ना, ट्वेंटी फिफ्थ सेंचुरी की बात है, तो हाईटेक है जो आपको दिख नहीं रही होगी। तो इनके पास है, ये सिर्फ बोल सकते हैं, सुन सकते हैं, ये देख नहीं सकते, और ये सब कुछ देख सकता है, बोल सकता है, सब कुछ। तो इस तरीके से ये तीन लोग जवाब देंगे और ये महोदय जो है वो इन लोगों से पूछेंगे। तो ये पूछता है उसे, पूछता है उसके बारे में, उसे बताता है कि धरती पर हम बिना किसी दुर्घटना के पहुंच गए। जब इसे पूछता है कि कैसे पहुंचे, तो ये बताता है कि बिना किसी दुर्घटना के हम पहुंच गए पृथ्वी पर। चूंकि उन्होंने पहले कभी पुस्तकालय नहीं देखी है, इसलिए उन्हें ये पता नहीं चला है कि वो पृथ्वी पर कहाँ है। जब ये पूछता है कहाँ हो, तो उसे पता नहीं है कि वो कहाँ है, क्योंकि उन्होंने उनको पता नहीं था कि ये है क्या, जहाँ पर हम इसमें हैं। हमें पता है वो लाइब्रेरी है, बट इन लोगों को नहीं पता लाइब्रेरी है। शायद ये ट्वेंटी फिफ्थ सेंचुरी में लाइब्रेरी नामक चीज़ हो ही ना, इसलिए। लेकिन लेफ्टिनेंट आयोटा थिंक टैंक को बताती है, ये महोदय जो हैं वो थिंक टैंक को बताती हैं कि इन अजीब वस्तुओं यानी किताबों की संख्या लगभग 2000 है। थिंक टैंक का विचार है कि वह जिस स्थान पर है वो शायद कोई स्टोर रूम होगा। सार्जेंट जो ऊप हैं ये भी कहते हैं कि उसने पहले कभी ऐसी चीज़ नहीं देखी। ये जो महोदय हैं ये इन चीज़ों को हैट मानता है, कहता है ये हैट है, ये टोपी है, और उसे सर पर रख करके दिखाता भी है कि देखो ये टोपी की तरह है। दो ये बुक को हैट मान करके ये रखता है अपने सर पर, दिखाता है कि ये हैट है। ओमेगा जो है वो थिंक टैंक की सलाह मांगता है। ये कहता है कि आप मुझे सलाह दीजिए, मुझे बताइए, क्योंकि आप दुनिया के सबसे इंटेलिजेंट प्राणी हो, तो मुझे बताइए ये है क्या चीज़। अपने रिमोट कंट्रोल कैमरे से थिंक टैंक किताबों को देखता है और सोचकर कहता है कि मुझे लग रहा है ना ये कोई खाने की चीज़ है, ये कोई रेस्टोरेंट है और ये खाने की चीज़ जो हाथ में ली हो वो खाने की चीज़ है। तो जो तुम्हारे हाथ में ना वो मुझे लग रहा है कि वो सैंडविच है और ये सैंडविच ही मुख्य भोजन है, मुख्य खुराक है धरती वासियों के। यह निश्चित करने के लिए थिंक टैंक जो है वो ओमेगा को आदेश देता है कि वह उसको खा कर देखे। ये आदेश देता है कि तुम एक काम करो ना, तुम इसे खा कर देखो, पता चल जाएगा तुम्हें कि ये कैसा है। अब चूंकि ओमेगा सबसे बड़े हैं वहां पर पद में, ओमेगा लेफ्टिनेंट आयोटा को कहता है खाने के लिए, आयोटा सार्जेंट ऊप को कहती है खाने के लिए। अब चूंकि ऊप जो है वो सबसे छोटा है, आई I mean mean, पद में सार्जेंट है वो, तो कैप्टन लेफ्टिनेंट को, लेफ्टिनेंट सार्जेंट को कहता है। अब ऊप नहीं चाहता है कि वो किताब को खाए, उसे अजीब सा लग रहा है वो चीज़।
तो न चाहते भी उसने किताब का एक कोना खाने की कोशिश करता है और इसे चबाने और निगलने का नाटक करता है और थिंक टैंक को बताता है कि ये बिल्कुल स्वादिष्ट नहीं है। पृथ्वी के लोग इसे सूखे सूखे कैसे खाते होंगे, ये तो हमारे मार्स के डस्ट यानी धूल की तरह सूखा सा है। कुछ देर के बाद नूडल जो है वो थिंक टैंक को बताता है, जो कि ये बुद्धिमान है, तो ये थिंक टैंक को बताता है कि कुछ फैक्ट मेरे दिमाग में ना इसमें तैर रहे हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि मुझे लग रहा है कि धरती के निवासी इन्हें खाते नहीं हैं, मगर वे इन्हें कम्युनिकेशन के तरीकों के लिए प्रयोग करते हैं। ये मुझे लग रहा है कि संचार का माध्यम है ये जो, आ, इनके हाथ में है, जहाँ तक मैं जानता हूँ। थिंक टैंक इस बात पर विश्वास कर लेता है। वह ओमेगा को आदेश देता है कि इन्हें यानी कि किताबों को सुनने की कोशिश करो। जब ये बंदा कह रहा है कि ये संचार का माध्यम है तो संचार का माध्यम है तो बोलेगा जरूर, इसलिए तुम ना उसको सुनो। अब ये लोग जो हैं किताबों को कानों में लगाना शुरू करते हैं। ये कान में लगा करके खड़े हो गई कि हाँ सुनते हैं कि क्या है, सुनने की भरपूर कोशिश करती हैं। थिंक टैंक ओमेगा से पूछता है, कहता है कि क्या उसे उसमें से कुछ आवाज़ आई, सुनाई दिया? ओमेगा उत्तर देता है कि शायद उचित फ्रीक्वेंसी पर मैच नहीं कर रही है, शायद फ्रीक्वेंसी नहीं मिल रही है, इसलिए समझ में नहीं आ रहा है, सुनाई नहीं दे रहा है। थिंक टैंक कहता है कि इसका मतलब धरती के निवासियों के कान बहुत तेज होंगे। नूडल कहता है कि उसके दिमाग में फिर से एक सूचना का अंश आया है, धरती के लोग इन्हें खोलते और देखते हैं, सुनते नहीं हैं। अब थिंक टैंक कहता है कि ये जो सैंडविच है ना, अब उसे सैंडविच का नाम बोल रहा है ये बंदा, कह रहे जो ये सैंडविच है ना ये आंखों के संचार के लिए है, आंखों से देखा जाता है, आंखों से इससे बातें होती हैं, कान से नहीं। अब वो कैप्टन ओमेगा से कहता है कि तीन सैंडविच ले लो, एक दो तीन, यानी तीन बुक्स ले लो और उनमें देखने की कोशिश करो। ओमेगा जो है एक बुक उठाता है और उसको देखने की कोशिश करता है और कहता है कि इसमें तो धरती के लोगों की तस्वीरें हैं, इसमें कुछ प्रकार के संकेत, लाइनें, बिंदु और तस्वीर मुझे सिर्फ दिख रहा है। फिर ये कहता है थिंक टैंक से कि वह तस्वीरों का अध्ययन नहीं कर पा रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। तब ये बोलता है तुम तस्वीरों का अध्ययन करो और उनकी जो सांकेतिक भाषा है उसे समझो। पर किसी को भी कुछ समझ में नहीं आ रहा, जो जो बुक लिया है किसी को समझ में नहीं आ रहा है। बहुत कोशिश के बावजूद भी वे उस मैसेज को डिकोड नहीं कर पाते हैं कि आखिर उसमें लिखा क्या है। तब थिंक टैंक जो है उन्हें सुझाव देता है, ये कहता है कि तुम्हारे पास विटामिन की गोलियां हैं, उसे खा लो, तुम्हारी बुद्धि जो है, तुम्हारा इंटेलिजेंस जो है वो बढ़ जाएगा। अब ये जो रखा हुआ है वहां पे विटामिन की गोलियां, ओमेगा जो है वो बॉक्स में रखे हुए विटामिन को निकाल करके खा लेता है और सबसे कहता है कि तुम लोग भी इसे खा लो।
थोड़ी देर के बाद जो ओमेगा है वो सर हिलाते हुए, सर खुजलाते हुए बोलता है, हाँ अब मुझे दिख रहा है, अब मैसेज मैं डिकोड कर सकता हूं। अब वो बोल रहा है कि जो किताबों में मैं देख रहा हूं ना, वो उसमें क्या लिखा है, अब ये पढ़ने की कोशिश करेगा। और आपको पता है कि वो नर्सरी की किताब है और उसमें कविता लिखी हुई है, तो इस कविता को वो पढ़ने की कोशिश करता है। हालांकि उसको नहीं पता ये पोयम है। पोयम क्या है वो ये है, मैं आपको यहाँ पूरा दिखा दे रहा हूं। लिखा है इसमें, Mistress Mary quite contrary, how does your garden grow, with silver bells and cockle shells and pretty maids all in row. जब ये पढ़ता है वो ओमेगा, जब पढ़ता है तो वो हंसता है। वो कहता है कि लड़के गार्डन में सिल्वर उगा रही है। यहां लिखा है ना सिल्वर, ये लड़की मैरी है, गार्डन ग्रो। वो कह रहा है कि सिल्वर उगा रही है, मजाक करता है वो कि सिल्वर कैसे कोई उगा सकता है। तो हंसता है बस, जिस, उसको जो समझ में आया, जो डिकोड कर पाया, उसको लेकर के वो बड़ा खुश होता है, वो बहुत हंसता है। लेकिन थिंक टैंक जो है वो कुछ सोच करके जो है वो इसे चेतावनी भरे स्वर में बोलता है ओमेगा को, कहता है ये कोई हंसने वाली बात नहीं है, ये सीरियस मैटर है। थिंक टैंक को हैरानी हो रही है कि धरती के लोगों ने कृषि और खनन को किस प्रकार से मिला दिया है। अरे वे तो विस्फोटक पदार्थ उगाते हैं। इसको समझ में आया कि वे विस्फोटक पदार्थ उगा रहे हैं। ये महसूस करता है कि धरती के लोग बहुत बुद्धिमान और बहादुर हैं। अब नूडल कहता है कि आक्रमणकारी जो है अंतरिक्ष यान, जो आक्रमणकारी अंतरिक्ष यान है वो धरती पर आक्रमण करने के लिए तैयार है। लेकिन थिंक टैंक नूडल से कहता है नहीं, अभी उनको आदेश दो कि अभी वो कुछ ना करें, अभी तो हमें अब हमें थोड़ी थोड़ी जानकारी समझ में आई है, तो अभी तो जानकारी थोड़ी सी मिली है मुझे, और इस जानकारी से मैं ये कह सकता हूं कि पृथ्वी के लोग बुद्धिमान हैं, वे विस्फोटक पदार्थ उगाते हैं वो भी खेत में। इसलिए तुम उनसे कहो कि जो तुम आक्रमण करने वाले हो वो अभी रुक जाओ, अभी मत करो। अब थिंक टैंक जो है वो आयोटा से, देखिएगा तीनों लोग जो हैं वो बारी बारी से पढ़ते हैं। तो अभी ओमेगा ने क्या पढ़ा, मैरी वाली पोएम, ये याद रखिएगा एग्जाम के लिए। अब थिंक टैंक जो है वो आयोटा से कहता है कि अब तुम उस जान-, जानकारी का अनुवाद करो। अब वो फिर से एक नर्सरी की बुक, उसी बुक को, उसी बुक को ये तीनों पढ़ते हैं, किसी तीसरे बुक को नहीं पढ़ते, किसी दूसरे बुक को नहीं पढ़ते। ये नर्सरी की कविता है हे डीडल वाली, जो यहां मैंने लिखा है हे डीडल डीडल। ये चूंकि इसको रखने के लिए मुझे यहाँ मिटाना पड़ा, ये डीडल यहाँ पे लिखा है और यहाँ पर भी डीडल, हे डीडल डीडल। तो ये पोयम है hey diddle diddle, the cat and fiddle, the cow jumped over the moon. ध्यान दीजिएगा, cow jumped over the moon, the little dog loved to see such fun and the dish ran away with the spoon. तो ये पढ़ते, पढ़ती है वो आयोटा।
अब आयोटा हँसते हँसते बोलती है, डिश स्पून के साथ भाग गया। यहाँ लिखा है ना, Dish ran away with the spoon. उसे बस ये समझ में आता है, वो कहती है डिश स्पून के साथ भाग गया, उसे बड़ा मजा आ रहा है। लेकिन थिंक टैंक जो है वो उसे फटकारता है और कहता है, अरे मुझे डर लग रहा है, मैं भयभीत हो गया हूं। सोच रहा है वो कि धरती के लोग तो बहुत उच्च सभ्य सभ्य लोग हैं, ये तो इनकी सिविलाइजेशन जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है, ये अपने घरेलू जानवरों को भी संगीत सिखाते हैं और अंतरिक्ष के तरीके सिखा दिए हैं। शायद वे कुत्ते और लाखों गायों से ग्रहों पर आक्रमण करने वाले हैं, क्योंकि इसमें साफ-साफ लिखा है the cow jumped over the moon. जब गाय कूद सकती है मून के ऊपर, इसका मतलब है कि ये आक्रमण करने वाले हैं अंतरिक्ष पर। तो वो डर जाता है ये बंदा जो कि मार्स का कमांडर इन चीफ है, जो रूलर है। वो नूडल से कहता है कि अब आक्रमण दल से कह दो, जो आक्रमण करने वाले हैं उनसे कह दो कि आज आक्रमण नहीं किया जाएगा। फिर टैंक जो है वो ऊब से कहता है, देखिएगा एक ही बुक तीन तीन लोग, तो ऊब से कहता है कि तुम डिकोड करके पढ़ो। तो आपको यहाँ बता दूं कि तीनों लोग जो है ना वो बारी-बारी से उसी एक बुक को पढ़ते हैं, क्योंकि उनके पास जो विटामिन है वह एक ही कविता पढ़ने के योग्य बना सकती है, दो कविता एक व्यक्ति नहीं पढ़ सकता। हालांकि उन्हें नहीं पता कि वे कविता पढ़ रहे हैं, वो तो नर्सरी की, वो भी नर्सरी की बुक थी, वो नर्सरी के बच्चों की। तो फिर जो ऊप है ना वो नर्सरी की कविता हम्पटी डम्पटी पढ़ता है। याद रखिएगा कौन क्या पढ़ा है, ये हम्पटी डम्पटी। आयोटा जो है वो, आ, डिडल नूडल वाला पढ़ती है, और उसके पहले ओमेगा जो था वो पढ़ा था, आपको शायद याद हो, मैरी वाला। तो इस तरीके से ये, आ, जो थर्ड पर्सन है ऊप, वो पढ़ता है नर्सरी की कविता Humpty Dumpty sat on a wall. ये हम्पटी डम्पटी है, sat on a wall, Humpty Dumpty had a great fall, all the king's horses and all the king's men cannot put Humpty Dumpty together again. तो ये, अ, पढ़ता है, और जब पढ़ता है तो हम्पटी डम्पटी का वो चित्र भी दिखाता है, कहता है यहां देखिए ये तो हम, ये हम्पटी डम्पटी का तस्वीर है। और जैसे ही हम्पटी डम्पटी के तस्वीर को देखता है, ये हम्पटी डम्पटी के तस्वीर को जैसे वो थिंक टैंक देखता है, तो थिंक, थिंक टैंक जो है वो बुरी तरह से डर जाता है। कहता है धरती के लोगों ने मुझे देख लिया है, क्योंकि वो जो बंदा था ना वो थिंक टैंक से मिलता जुलता था, इसका भी सर जो था अंडाकार था और इसका भी अंडाकार। तो ये सोचता है कि ये तो मैं हूं, ये तो मेरी तरह है, यानी कि धरती के लोगों ने मुझे देख लिया है और उनके इस संचार वाले में मेरा फोटो छपा है। वे यानी कि धरती के लोग जो है ना वो सेंट्रल बोर्ड को और मुझे यानी कि मुझ जैसे रूलर को जीतना चाहते हैं। वह मंगल ग्रह से भाग जाने का फैसला करता है। वो नूडल से कहता है एक काम करो तुम मेरे लिए ना एक अंतरिक्ष यान तैयार करो। मैं यहाँ नहीं रहना चाहता, मैं मार्स में नहीं रहूँगा, क्योंकि मार्स में आक्रमण करने वाले गाय भैंस से आक्रमण कराएँगे वो लोग, यहाँ तक कि मुझे पहचान लिए, देख लिए, इसलिए मैं यहाँ नहीं रह सकता। उसे बिना देरी किए वहाँ से भागना है। धरती के लोग मंगल ग्रह पर कब्जा करने वाले हैं। नूडल थिंक टैंक से पूछता है कि आखिर जाएँगे कहाँ आप छोड़ करके? तो थिंक टैंक उत्तर देता है कि वे अल्फा सेंचुरी नाम के ग्रह पर जाएँगे, यानी कि ये प्लेनेट है अल्फा सेंचुरी, यहाँ पर जाएँगे जो कि मार्स से 100 मिलियन दूर है। इस तरीके से तीनों लोग जो हैं वो लाइब्रेरी से भाग जाते हैं इस तरीके से, और थिंक टैंक जो है वो मार्स को छोड़कर अकेले जाता है, मार्स को छोड़कर अल्फा की तरफ, यानी अल्फा सेंचुरी जो है प्लेनेट, उसकी तरफ भाग जाता है वो। यह फिल्म दिखाने के बाद इतिहासकार के ऊपर फिर से स्पॉटलाइट पड़ती है और हँसते हुए वह कहती हैं कि नर्सरी कविताओं की एक पुराने बुक ने धरती को मंगल ग्रह के आक्रमण से बचा लिया। इसके बाद 25वीं शताब्दी में उन्होंने मंगल ग्रह से फिर संपर्क बना लिया, यानी कि फिर से मानव और मंगल ग्रह के लोग जो थे 25वीं शताब्दी में आते आते फिर से दोस्त बन गए, मित्र बन गए। थिंक टैंक का स्थान नूडल ने ले लिया, क्योंकि थिंक टैंक भाग गया, अब नूडल बन गया थिंक टैंक यानी मार्स का रूलर। उन्होंने मंगल ग्रह के निवासियों को किताबों और सैंडविच में अंतर समझाया। तो जब इन लोगों से यानी मानवों से मंगल ग्रह के लोगों से मित्रता हो गई, तब मानवों ने उन्हें समझाया कि भैया ये है बुक और ये है सैंडविच। उन्होंने मंगल ग्रह पर एक आदर्श पुस्तकालय भी स्थापित कर दिया, यानी कि जैसा कि पृथ्वी पर है वैसा मंगल ग्रह पर भी बना दिया लाइब्रेरी। लेकिन वहाँ के लोग एक बुक कभी नहीं पढ़ते थे, और ये बुक थी मदर गूज, जिसमें वो पोएम्स थे जिसको समझ करके ये लोग जो है वो मार्स छोड़ना चाहते थे। तो इस तरीके से स्टोरी खत्म होती है। आशा आपको ये कहानी समझ में आई होगी। हम चलते हैं क्वेश्चन आंसर की तरफ। बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं, इसलिए आप इसको जरूर स्क्रीनशॉट लेकर के लिख लीजिएगा। ये है आपका read and find out page number thirty two, thirty three का, सॉरी 63 का first and second question and answer. ये है 65 पेज का फर्स्ट क्वेश्चन, और ये है think about it page number 74 में आपको मिलेगा पहला और दूसरा क्वेश्चन आंसर्स। तीसरा भी है, चौथा भी है, और यह है पेज नंबर 74 का टॉक अबाउट it का पहला और ये दूसरा। अब चलेंगे हम एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर की तरफ, जो बहुत बेजोड़ आपको बताऊंगा मैं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आप ध्यान दीजिएगा, ऐसे जो क्वेश्चन होते हैं ना, प्राइड हैज अ फॉल, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ये जरूर आते हैं। ये पहला क्वेश्चन इसका आंसर, ये दूसरा है, ये कैरेक्टर स्केच है। हालांकि मैं नूडल का कैरेक्टर स्केच लास्ट में आपको दूंगा, बट यहाँ भी आप जरूर देख लीजिएगा। ये थर्ड क्वेश्चन है जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। वैसे वास्तव में आपको बताऊं तो सब इंपॉर्टेंट है। ये इसके तीन तीन क्वेश्चन बन रहे थे और मैंने यहाँ पर रखे हुए हैं, इसको ज़रूर आप लिखिएगा। इस ये थोड़ा बड़ा पड़ रहा था इसलिए इसका आंसर यहाँ पर भी है। ये है पांचवा, इसका भी थोड़ा आंसर यहाँ पर है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ये छठा है, छठे के दो क्वेश्चन बन रहे थे बड़े बड़े, और ये आंसर इसका है। ये छठा का अंश है, भाग है। ये है कैरेक्टर स्केच थिंक टैंक का, और ये है नूडल का कैरेक्टर स्केच।
ये थीम ऑफ द स्टोरी है जो बेहद इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, और ये भी उसी का पार्ट है थे-, थीम का ही। इस तरीके से स्टोरी खत्म होती है, स्टोरी के क्वेश्चन आंसर खत्म होते हैं। आशा है आपको ये स्टोरी समझ में आई होगी। लाइक का बटन जरूर प्रेस करिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो, और हाँ शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा अगर कोई सुझाव देना होगा, कोई परेशानी होगी, कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा तो। Thank you for watching video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, अपना ख्याल रखिएगा।